दोस्तों ये जो Flipkart Pay Later है, Flipkart Pay Later के जरिए किसी भी मोबाइल नंबर पर पाँच परसेंट ऑफ में कैसे mobile recharge करना है या खुद के मोबाइल नंबर पर Flipkart Pay Later के जरिए कैसे recharge करना है, उसका पूरी प्रोसेस इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाने जा रहा हूं।
तो दोस्तों Flipkart Pay Later se mobile recharge करने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे एक बात क्लियर कर देता हूँ कि ये जो आपका Flipkart Pay Later का लिमिट है, यानी क्रेडिट लिमिट है, जो अमाउंट है आपका Flipkart Pay Later में, इसी अमाउंट से दोस्तों आप किसी भी मोबाइल नंबर पर recharge भरा सकते हैं, जो कि आपका बैंक अकाउंट से या आपका पर्सनल अकाउंट से आपको पैसा पे करना नहीं पड़ेगा, सिर्फ पे लेटर के पैसों से या mobile recharge करा सकते हैं। ओके, तो उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा कि आपका Flipkart Pay Later को क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद में आपका Flipkart Pay Later का होम पेज में आ जाइए। होम पेज में आने के बाद में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, देखिए यहाँ पे recharge का एक ऑप्शन। ओके, तो यहाँ पे आप recharge का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर यहाँ पे आपको ये recharge का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है तो आपको यहाँ पे flipkart का होम पेज में इस जगह पे आपको राइट से लेफ्ट की तरह स्लाइड करते रहना, यहाँ पे आपको recharge का ऑप्शन मिल जाएगा। ओके, लेकिन मेरे यहाँ पे होम पेज में यहाँ पे जो recharge का ऑप्शन ऑलरेडी आ रहा है तो ये recharge वाला ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। इसमें क्लिक करते ही दोस्तों देखिए आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो अभी यहाँ पे देखिए दोस्तों इस पेज में आपको get five percent off with super coins, यानी दोस्तों अगर आप आपका flipkart अकाउंट का जो सुपर कॉइन्स है, सुपर कॉइन्स के जरिए पे लेटर का यूज़ करके अगर आप किसी भी मोबाइल नंबर पर recharge करते हैं तो आपको फाइव परसेंट का ऑफ मिलेगा। ओके, लेकिन उसके लिए आपका flipkart अकाउंट में सुपर कॉइन्स होना जरूरी है, अन्यथा आपको फाइव परसेंट का ऑफ नहीं मिलेगा। recharge का जो अमाउंट होगा वो पूरा अमाउंट आपका Flipkart Pay Later के जरिए आपको पे करना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों अभी आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर पर recharge करने के लिए सबसे पहले नीचे में देखिए आपको एंटर नेम और मोबाइल नंबर के जगह पे दोस्तों अभी आपका मोबाइल नंबर या आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में कोई नेम है तो नेम डालना होगा। ओके, तो मैं यहाँ पे सर्च में क्लिक करके यहाँ पे सर्च बार में आ जाता हूँ। आके आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट में किसी के नंबर पर आप recharge करना चाहते हैं तो आपको नीचे फेच कॉन्टैक्ट्स में क्लिक करना है। क्लिक करके यहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे किसके नाम पे आप recharge करना चाहते हैं, किसके नंबर पे, उसको सेलेक्ट कर लेना है। नहीं तो ऊपर सर्च बार में आप नंबर डाल सकते हैं। नंबर डाल के आपको नीचे नंबर आ जाएगा तो नंबर को यहाँ पे क्लिक कर देना। नंबर के ऊपर में क्लिक करने के बाद आपको recharge के लिए ये नंबर सिलेक्ट हो जाएगा। ओके, तो अभी नंबर सिलेक्ट होते ही देखिए यहाँ पे नीचे recharge प्लान आपको देखने को मिल जाएगा, क्या क्या प्लान है। नहीं तो आप यहाँ पे देखिए सर्च में क्लिक करके, सर्च बार में क्लिक करके आ, कितने रुपया का recharge करना चाहते हैं वो अमाउंट डालते हैं, नीचे recharge प्लान आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए ये recharge प्लान में टू थर्टी नाइन वाला प्लान में आपको यहाँ पे दिखाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। देखिए नीचे में यहाँ पे आपको टू थर्टी नाइन वाला प्लान में आपका पे लेटर से आपको पे करना होगा टू थर्टी फोर रुपीज़ और बाकी पाँच रुपया जो है वो आपका सुपर कॉइन से कट जाएगा। ओके, तो ये टू थर्टी नाइन आपको फुल पे करना नहीं पड़ेगा, आपको टू थर्टी फोर ही पे करना पड़ेगा आपका पे लेटर के जरिए, बाकी पाँच रुपया जो है सुपर कॉइन से कटेगा। ओके, तो अभी आपको ये recharge करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देना है, करके आपका recharge प्लान को चेक कर लेना है। ओके, इसमें क्लिक करते देखिए यहाँ पे आपका recharge प्लान डिटेल्स आ जाएगा कि इस प्लान के अंदर में आपको क्या क्या मिलेगा, कितने कॉल है, कितने एस एम एस है, कितने जीबी डाटा, ये सब पूरा लिखने को मिलेगा। ओके, तो ये recharge करने के लिए अभी आपको नीचे प्रोसीड विथ टू थर्टी नाइन पे नीचे में क्लिक करना है। प्रोसीड टू थर्टी नाइन पे में क्लिक करते हैं देखिए यहाँ पे आपका जो रिचार्ज अमाउंट है उस रिचार्ज अमाउंट को पे करने के लिए आप कैसे पे करना चाहते हैं वो आपको कंफर्म करना होगा। ओके, तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे पे यूजिंग फाइव सुपर कॉइन्स वाला बॉक्स में टिक कर देना। टिक करते आपका सुपर कॉइन से पाँच रुपये कट जाएगा रिचार्ज अमाउंट के अमाउंट से। उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे टू थर्टी फोर प्लस पाँच आ चुका है नीचे में। अभी आपको मोर पेमेंट
मेथड का ऑप्शन में क्लिक करना है। मोर पेमेंट मेथड में यहाँ पे क्लिक करते हैं दोस्तों देखिए अभी ऊपर में सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा देखिए पेमेंट्स, उसके बाद में suggested for you flipkart pay later and E M I. Okay, तो अभी आप तो Flipkart Pay Later के जरिए mobile recharge करना चाहते हैं, इसलिए अभी आपको ये बॉक्स में flipkart pay later and E M I वाला बॉक्स में आपको टिक कर देना है। इसमें टिक कर दिए दोस्तों अभी आपका मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आ जाएगा। ओके, उस ओ टी पी को यहाँ पे डाल देना, डाल के वेरीफाई में क्लिक कर देना है। ओ टी पी पे डाल के वेरीफाई में क्लिक करते आपका Flipkart Pay Later से mobile recharge करने के लिए पे लेटर यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। ओके, तो अभी आपको क्या करना है, रिचार्ज को सक्सेस करने के लिए नीचे प्लेस ऑर्डर में क्लिक कर देना है। प्लेस ऑर्डर में क्लिक करते देखिए दोस्तों यहाँ पे रीडायरेक्टिंग, तो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा और आपका जो रिचार्ज है वो रिचार्ज सक्सेसफुल हो जाएगा। ओके, तो ये देखिए ऑर्डर प्लेस इस तरह से देखने को मिलेगा। अभी आपको यहाँ पे क्या करना है, ऊपर में ये कार्ट वाला आइकन में कट करके आपको ये पेज को क्लोज करना है। कार्ट में क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते देखिए माई ऑर्डर्स में आप आ जाएंगे और माई ऑर्डर्स में देखिए यहाँ पे two thirty nine recharge successful on today September thirteen. Okay, तो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। अगर चाहे तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसका पूरा डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। ओके, तो अभी मैं आपको यहाँ पे एस एम एस दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे Flipkart Pay Later के जरिए you have successfully paid Rs two thirty four using flipkart pay later. Okay, तो यहाँ पे देखिए टू थर्टी नाइन का रिचार्ज सक्सेसफुली यहाँ पे मैसेज भी आ चुका है just now, just now. Okay, just ये मैंने अभी रिचार्ज किया जो Flipkart Pay Later के जरिए अभी आप लोगों को दिखाने के लिए। ओके, तो दोस्तों अभी इस तरह से जब आपका Flipkart Pay Later के जरिए mobile recharge कर देंगे तो उसका जो बिल है, यानी आपने जितने भी रिचार्ज किया है सिर्फ Flipkart Pay Later का यूज़ करके, तो वो पूरा अमाउंट जो है वो Flipkart Pay Later बिल में चला जाएगा। और जब आप Flipkart Pay Later का बिल पे करेंगे अगले महीने में तो आपको ये mobile recharge वाला जो अमाउंट था Flipkart Pay Later का यूज़ करके आपने जो रिचार्ज करवाया था वो रिचार्ज अमाउंट भी आपको उसी वक्त आपको पे करना पड़ेगा। ओके, तो दोस्तों आज का वीडियो पे इतना ही। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इस तरह का और भी अपडेट मिलता रहे।